नमस्कार किसान भाइयों, स्वागत है आपका चैनल agri akash पे। किसान भाइयों, एक वीडियो आपने दादाजी का देखा होगा, इन्हीं का है ये पत्ता गोभी की खेती। आज की इस वीडियो में हम जानने वाले हैं कि पत्ता गोभी की सफल खेती कैसे की जाए। जैसे कि आप जानते हैं कि ये लगभग 30 साल से फूल गोभी और पत्ता गोभी की खेती करते आ हुए आ रहे हैं। तीन दशक का इनको पत्ता गोभी का अनुभव है। तो हम इनसे जानेंगे कि पत्ता गोभी की खेती कैसे की जाती है और किस समय आप पत्ता गोभी की खेती करेंगे, किस तरीके से करेंगे, खाद क्या डालेंगे, सिंचाई कैसे करेंगे, कौन सा स्प्रे करेंगे, जिससे कि आप एक काफ़ी अच्छा प्रॉफिट कमा सकते हैं। तो इस वीडियो को आप पूरा देखिएगा। चैनल पे पहली बार आए हैं, चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि यहाँ पर मैं आपके लिए खेती बाड़ी से जुड़ी हुई ऐसी महत्वपूर्ण वीडियो बनाता रहता हूँ। दादाजी, लगभग कितने दूर में आपने पत्ता गोभी लगाया हुआ है?
हाँ।
ये लगभग एक बीघा में आपने लगाया हुआ है।
पंद्रह एक बीघा। हाँ।
ये लगभग कितने दिन की हो गई है?
ये हो गई है का कहते ढाई महीने की।
ढाई महीने की हो गई है।
हाँ।
और इसकी नर्सरी आपने कब लगाई हुई थी?
ये नर्सरी का मतलब वो पहली जुलाई को।
जी, पहले जुलाई को ही लगाई थी।
हाँ।
और जैसे फूल गोभी कितने समय में तैयार होती है, पत्ता गोभी कितने समय में तैयार होती है?
उतने दिन में तैयार हो गए।
उतने दिन में ही तैयार होती है।
दस रोज केवल लेट होता है बस।
ये पत्ता गोभी दस दिन पीछे होती है।
लेट होता है। हाँ पाछे हाँ दस दिन पाछे।
तो जी, अभी ये ढाई महीने की फसल है, लेकिन काफ़ी छोटी दिख रही है।
हाँ। हाँ। अब तैयार होने वाली है काका थोड़ा कमाई ना हो हो गई ये नहीं फूल आने वाला रहा।
जी जी, यानी अब इसकी जो फल है वो बनने वाला है इसमें।
हाँ।
दादाजी, हमें ये भी बताइए आप कि एक बीघा में ये लगभग कितना नर्सरी डालने के लिए कितना बीज लगता है एक एकड़ के लिए या एक बीघा के लिए?
एक बीघे में पंद्रह पत्ता।
यानी मतलब पंद्रह पत्ता, और एक पत्ते में दस ग्राम होता है।
हाँ। हाँ।
यानी एक पत्ते में दस ग्राम बीज होता है और एक बीघा फूल गोभी की खेती के लिए आपको पंद्रह पत्ता यानी लगभग डेढ़ सौ ग्राम बीज की ज़रूरत पड़ती है।
हाँ।
और नर्सरी उसकी डालते हैं आप तो कितने दिन में नर्सरी तैयार हो जाती है?
हाँ।
नर्सरी पत्ता गोभी कितने दिन में तैयार हो जाती है?
पच्चीस से तीस दिन।
पच्चीस पच्चीस दिन में तैयार हो जाती है।
हाँ।
और उसके बाद जैसे कि आप यहाँ पे देख रहे हैं, ये ट्रांसप्लांट कर देते हैं, मतलब पौधे को लगा देते हैं।
लगा देते हैं।
और उसके बाद उसको सिंचाई कैसे करते हैं?
सिंचाई पंद्रह पंद्रह दिन पर।
पंद्रह पंद्रह दिन पे करते हैं।
हाँ।
और जब पौधे को शुरू में लगाते हैं तो उसको हाथ पे थोड़ा थोड़ा पानी देते हैं या फिर एक बार में सिंचाई कर देते हैं?
हाँ। तो हाँ से हाँ हाँ से तो, तो, तो काम जब छोड़ते हैं थोड़ा थोड़ा।
हाथ से ही देते हैं। जी। और इसमें आपने रोपाई के समय कौन सी खाद डाली हुई थी?
डी ए पी।
डीएपी ही डाला हुआ था।
हाँ।
एक बीघे में लगभग कितना डीएपी आपने डाला होगा इसमें?
एक बीघे में का कहते दो बोरी।
दो बोरी डाले थे, यानी सौ किलो इसमें आपने डीएपी डाला हुआ था।
हाँ। हाँ।
और रोपाई करने के बाद इसमें आपने कौन सा खाद डाला?
यूरिया।
यूरिया डाला।
हाँ।
ये लगभग इसमें अभी आपने कितनी बार यूरिया डाल दिए होंगे?
दो बार।
दो बार।
हम्म।
और एक बार में कितना यूरिया डालते होंगे?
काम जब तीस किलो एक बार की।
एक बार में तीस किलो, फिर तीस किलो, लगभग साठ किलो आपने इसमें यूरिया डाल दी हुई है।
हाँ।
और जैसे कि आप बता रहे हैं ढाई महीने की हो गई है, ये लगभग एक महीने में तैयार भी होने वाली है।
हाँ एक महीने में तैयार हो जाएगी।
तो अब ये एक महीने में जो बचा हुआ है इसमें क्या करेंगे? सिंचाई करेंगे, खाद देंगे, क्या करेंगे?
अब सिंचाई के लिए देंगे बस।
सिंचाई अकेले देंगे।
हाँ।
और इसमें स्प्रे कीटनाशक का करेंगे?
कीटनाशक का कहते हैं?
जी, मतलब पंद्रह पंद्रह दिन पर कीटनाशक का भी स्प्रे करते रहेंगे।
हाँ। हाँ पंद्रह पंद्रह दिन पर।
तो एक बार कीटनाशक स्प्रे करने का कितना खर्चा आता होगा?
आता है का कहते दो सौ रुपये का।
दो सौ रुपये खर्चा आता है एक बार करने के लिए।
हाँ हाँ और थोड़ा बहुत का मतलब और ताकत वाली मिला दे तीन तीन सौ मतलब।
जी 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 जी, कोई जिंक वाला डाल दिए, कुछ सल्फर वाली चीज़ डाल दिए।
हाँ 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 का मतलब टानिक वानिक।
जी, टॉनिक वोनिक, जैसे कि टॉनिक बता रहे हैं, जैसे पोटेशियम नाइट्रेट हो गई या फिर बहुत तरह की चीज़ें होती हैं, जिंक हो गया, सल्फर हो गया, सूक्ष्म पोषक तत्व हो गया, इसी को हमारे यहाँ अवधी भाषा में हम लोग टॉनिक भी कहते हैं।
हाँ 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 हाँ
जो हमारे यहाँ किसान होते हैं जिनको जो तत्व है, रासायनिक तत्व हैं, उसके बारे में बहुत ज़्यादा नहीं पता होता है, वो उसको टॉनिक कहते हैं।
हाँ
और टॉनिक का जो अर्थ होता है हमारे यहाँ वो यही होता है किसान भाइयों की, जिसमें जिंक, सल्फर, बोरान या बहुत तरह के तत्व होते हैं, जिसको कि हम सूक्ष्म पोषक तत्व कहते हैं, उसी को हम लोग यहाँ पे टॉनिक कहते हैं।
हाँ। हाँ
तो दादाजी, जैसे एक बीघा की ये पत्ता गोभी की फसल है और लगभग एक महीने में तैयार होने वाली है, तो ये अभी तक आपने इसमें लगभग कितना लागत लगा दिया होगा?
हाँ हाँ हाँ। इसमें लागत का कहते दस हज़ार।
लगभग दस हज़ार रुपया में लागत लगा दिए हैं।
हाँ इसका बिया सस्ता मिलता है।
जिसका बीज सस्ता मिलता है।
हाँ महँगा हाँ।
फूल गोभी का बीज महंगा होता है, पत्ता गोभी का सस्ता होता है। तो दादाजी हमें आप यही बताइए कि जैसे आप कहें थोड़ा इसका बीज भी सस्ता मिलता है, तो क्या बिकने में इसके उसके रेट में भी कोई अंतर होता है?
नहीं रेट इसका भी अच्छा आ जाता है उसका भी। फूल गोभी का अच्छा रेट भी रहता है इसका भी रेट रहता है पात गोभी को।
अच्छा अच्छा, यानी पत्ते गोभी का भी रेट अच्छा होता है, फूल गोभी का होता है, बीज थोड़ा पत्ता गोभी का सस्ता होता है।
हाँ।
तो दादाजी जैसे खेती अगर करनी है, क्योंकि आप फूल गोभी की भी खेती कर रहे हैं, पत्ता गोभी की भी खेती कर रहे हैं, तो क्या इन दोनों फसलों में कोई ऐसी फसल है, पत्ता गोभी लगाना आसान है या फूल गोभी लगाना आसान है?
दोनों आसान है।
दोनों आसान है।
हाँ।
तो दादाजी एक बीघा में जैसे आपने कहा कि दस हज़ार रुपये की आप लागत लगा दिए हैं और एक महीने में आपकी फसल जो है वो तैयार होने वाली है, तो एक बीघे में कितने पौधे आपने लगाए होंगे लगभग?
हाँ। हाँ। अरे एक बीघे में का कहते
फिर भी लगभग दस हज़ार पौधे के आसपास, दस हज़ार पौधे लगा दिए होंगे।
हाँ दस दस हज़ार दस हज़ार। हाँ।
और पत्ता गोभी का भी क्या रेट चल रहा होगा?
अभी महँगा है।
जी
इसका पात गोभी का रेट
जी
बढ़िया है।
जी, फिर भी पंद्रह से बीस रुपए
हाँ पर पर बीस रुपये बीस रुपये।
एक फूल की कीमत यानी जो है वो बीस रुपए है।
हाँ।
और अगर बीस रुपए के हिसाब से आप जोड़ेंगे दस हज़ार का, तब आप समझेंगे कि यहाँ पे प्रॉफिट अच्छा हो सकता है।
हाँ। हाँ।
लेकिन इसमें मेहनत भी बहुत ज़्यादा लगती है दादाजी।
हाँ। हाँ मेहनत मेहनत तो होती है।
जी, निराई गुड़ाई किस तरीके से करते हैं, थोड़ा उसके बारे में भी आप हमें बताइए।
तो काम जब खुरपा से गड़वाया है।
जी, खुरपा से मतलब खरपतवार भी निकाले और इसकी गुड़ाई भी की।
हाँ। हाँ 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 बस।
और एक फसल जैसे शुरू से लेकर अंत तक कितनी बार निराई गुड़ाई करनी पड़ती है?
हाँ। एक बार करते हैं बस।
एक बार में हो जाता है।
हाँ।
और जैसे बीच बीच में वहाँ पे हम लोग देख रहे हैं प्याज भी आपने लगा दिया है,
हाँ।
अरे डुढ़ी पे खाली है तो उस पर लगा देना लगा देंगे एक महीने में वो भी उचर जाएगी।
जी। जी। जी।
हाँ।
जैसे कि ये बता रहे हैं जो क्यारियाँ होती हैं, क्यारियाँ जो एक क्यारी को दूसरे क्यारी से अलग करती हैं, जिसको कि हाँ अवधि में हम लोग उसको डूढ़ी कहते हैं, कुछ लोग उसको मेड़ भी कहते हैं।
डुढ़ी कहते हैं। हाँ।
तो वो जगह खाली रहती है, उस पर खरपतवार अनायास ही उग जाते हैं।
हाँ।
तो अगर उस पर प्याज लगा देंगे तो एक थोड़ा सा इनकम भी हो जाएगा और खरपतवार भी नहीं उग पाएंगे।
हाँ। हाँ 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 सही है।
तो किसान भी आपने देखा कितना अच्छा मॉडल है ये फूल गोभी और पत्ता गोभी की खेती का। जैसे कि हमारे यहाँ जो किसान हैं ये फूल गोभी और पत्ता गोभी की खेती कर रहे हैं। दादाजी, एक बीघा जो पत्ता गोभी है, क्या इससे अगर अच्छा रेट मिल जाए तो लगभग एक लाख रुपए की कमाई हो सकती है?
हाँ। हो सकती है।
बिल्कुल हो सकती है।
हाँ।
तो जैसे कि दादाजी ने बताया कि अगर आप एक अच्छे से खेती करते हैं पत्ता गोभी की और समय पे लगाते हैं तो आप एक लाख रुपए तक भी इसमें कमा सकते हैं।
हाँ।
दादाजी, जैसे अभी आपने फूल गोभी के बारे में बताया था कि अगर समय से पहले लगा देंगे तब कमा लेंगे और पछेती लगाएंगे तो कमा लेंगे,
हाँ। हाँ। तो हाँ कि तो अगेती होगी कि तो पछेती।
और सम पछेती में नहीं रहता है।
पछेती में इसका रेट नहीं रहता है बहुत अगेती में इसका रहता था।
इसका अगर लगाना है पत्ता गोभी आपको लगाना है तो आपको अगेती में लगाना चाहिए, या फिर समय पे थोड़ा रेट कम हो जाएगा समय पे भी लगा सकते हैं।
हाँ। हाँ हाँ।
और अगर पछेती करेंगे तो अच्छा रेट नहीं मिलेगा।
पछेती में रेट नहीं रहेगा मटर आ जाएगी।
जी, मटर आ जाएगी और इसका भी काम बिगाड़ देगी वो।
हाँ।
किसान भाइयों, देखा दादाजी ने कितना अच्छे तरीके से हमें समझाया कि फूल गोभी और पत्ता गोभी की जो खेती है ये कैसे की जानी चाहिए, इसका रेट किस समय ज़्यादा मिलता है, कौन सी खाद डालते हैं, कौन सा स्प्रे करते हैं, सारी जानकारी इन्होंने आपको बताई। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। Agri Akash चैनल पे आप पहली बार रहे हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि यहाँ पर मैं आपके लिए खेती बाड़ी से जुड़ी हुई ऐसी महत्वपूर्ण वीडियो बनाता रहता हूँ। दादाजी बहुत बहुत धन्यवाद आपका।